ईवीएम को लेकर अब सवाल राजनीतिक दल ही नहीं बल्कि आम लोगों ने भी करने शुरू कर दिए हैं। सवाल हो रहा है कि जो वोट मतदाता डालता है वो गिना भी जाता है या फिर चुनाव परिणाम ही पूरा फिक्स हो जाता है। इसीलिए अब देश में ईवीएम की जगह बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग की जा रही है और आज चुनाव आयोग के कार्यालय पर बड़ा प्रदर्शन भी हुआ है। देखिए ये रिपोर्ट। ईवीएम हटाओ, संविधान बचाओ, ईवीएम हटाओ, लोकतंत्र बचाओ, ये नारे आम लोगों की जुबान पर चढ़ गए हैं। अभी तक विपक्षी दल ही ईवीएम पर सवाल उठा रहे थे, लेकिन अब देश के वकील, सिविल सोसाइटी के लोग भी ईवीएम पर सवाल उठाने लगे हैं। आज दिल्ली में पटियाला हाउस कोर्ट से वकील और सिविल सोसाइटी के हजारों लोगों ने प्रदर्शन किया और रैली निकालते हुए चुनाव आयोग के कार्यालय की ओर मार्च किया, लेकिन पुलिस ने चुनाव कार्यालय तक मार्च को पहुंचने ही नहीं दिया। इस दौरान वरिष्ठ वकील महमूद प्राचा ने बयान दिया। क्या उन्होंने कहा, सुनिए।
क्योंकि उन्होंने चुनाव आयोग को बंदी बना रखा है। चुनाव आयोग हमें 50 50 50 ईवीएम देना चाहती है। अमित शाह साहब ने जिस तरीके से हमें बंदी बनाने की चेष्टा कर रहे हैं, उसी तरीके से चुनाव आयोग को भी बंधक बना के रखा है। हम ये बंधक नहीं बनने देंगे चुनाव आयोग को। हम ईवीएम लेंगे, किसी हालत में लेंगे, हर हालत में लेंगे और चुनाव किसी हालत में ईवीएम से नहीं होने देंगे। ये हमारा देश से वादा है।
उन्होंने ये दावा किया कि पीएम मोदी को पता है कि बैलेट पेपर से चुनाव होगा तो बीजेपी की हार तय है। प्रदर्शन कर रहे वकीलों ने कहा कि हम किसी भी कीमत पर ईवीएम से चुनाव नहीं होने देंगे। हमारे प्रदर्शन में सभी विपक्षी दलों का भी समर्थन मिलेगा। इस दौरान आज हमें भले ही पुलिस ने रोक दिया हो, लेकिन हम फिर आएंगे और 50 ईवीएम लेकर जाएंगे। हम सभी के सामने ईवीएम को हैक करके दिखाएंगे। 2024 में चुनाव या तो बैलेट पेपर से होंगे या फिर नहीं होंगे। db live ki report.